हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी डिलीवरी सर्दियों में होने वाली है तो आप अपने हॉस्पिटल बैग में क्या-क्या चीज़ें रख सकते हैं, कुछ ऐसे ज़रूरी चीज़ें जो आपके पास उस टाइम पर होनी ही चाहिए। और हॉस्पिटल बैग आपको डिलीवरी से कुछ टाइम पहले ही तैयार करके रख लेना चाहिए। मेरे हिसाब से तो कम से कम 20 दिन पहले आप बैग रेडी करके रखिए, क्योंकि pregnancy टाइम में कोई एक फिक्स डेट नहीं होती है। ऑल्दो आपको एक ड्यू डेट दी जाती है कि इस टाइम पर आपकी डिलीवरी हो सकती है, पर ज़्यादातर केसेस में जो डिलीवरी है वो उस डेट से पहले ही हो जाती है। तो सर्दियों में डिलीवरी है तो उस टाइम पर ज़्यादा केयर की ज़रूरत पड़ती है, ठंड लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, आपकी बॉडी भी वीक होती है। तो इसीलिए अपने बैग में जो जो चीज़ें मैं बताने वाली हूँ ना, वो आप ज़रूर रखिएगा, ताकि आपको भी किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो, आपके पार्टनर को भी बार बार शॉप पर कुछ चीज़ें खरीदने के लिए नहीं जाना पड़े। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। नंबर वन देखिए, जब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है, चाहे मौसम सर्दियों का हो चाहे कोई भी मौसम हो, सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है वो होती है आपकी रिपोर्ट्स। पूरा जो pregnancy के नाइन मंथ्स थे, इस टाइम पर आपकी जो जो भी रिपोर्ट्स थी, मतलब स्टार्टिंग से लेके एंड तक जो भी रिपोर्ट्स थी, आप उनकी एक फ़ाइल बनाकर रखिए, उसमें सारी रिपोर्ट्स होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके हस्बैंड या आपका कोई इंश्योरेंस है जिससे कि आगे जाके वो पेमेंट में हेल्प कर सकता है आपकी, तो वो सारे इंश्योरेंस पेपर, इन सब की आपको एक फ़ाइल बनाकर रखनी चाहिए ताकि आपको उस टाइम पर जो है प्रॉब्लम ना हो। कई बार ऐसा होता है कि हम रेडी नहीं होते हैं और एकदम से डिलीवरी का टाइम पास आ जाता है, पहले डिलीवरी होने लग जाती है। तो अगर आप इस चीज़ के लिए रेडी नहीं होंगे तो आप उस टाइम पर बहुत ज़्यादा परेशान होंगे, आपको बार बार रिपोर्ट्स के लिए इधर उधर भागना पड़ेगा। तो ये आप प्रॉब्लम फेस नहीं करना चाहते हैं तो सबसे ज़रूरी चीज़ आपको यही करनी है कि डिलीवरी से एक महीना पहले आप अपनी रिपोर्ट्स को हमेशा एक जगह रखें। इंश्योरेंस जो भी आपका है उनसे पहले ही बात करके रखें, कौन से हॉस्पिटल में आपको डिलीवरी करानी है, ये सब भी आप पूरा फाइनलाइज करके रखें ताकि आपको डिलीवरी के टाइम पर ज़्यादा परेशान ना होना पड़े। नंबर टू, सर्दियों में डिलीवरी होने वाली, तो देखिए डिलीवरी के टाइम पर आपको तीन से चार दिन हॉस्पिटल में रहना पड़ता है। तो आप जो है उसी के अकॉर्डिंग अपना कोई गाउन रख सकते हैं जो कि खुला हो ताकि आपके लिए कंफर्टेबल हो, या फिर आप जो है अपने इनर जो होते हैं वुलन्स, पजामा वगैरह थोड़ा गर्म इनर, ये सब चीज़ें रखिए ताकि आपको उस टाइम पर ठंड ना लगे। साथ ही साथ सर्दी का टाइम है तो आपको अपने लिए जो है सॉक्स रखनी है, अपने सर को कवर रखने के लिए कोई भी आप स्कार्फ या कैप लेकर जाइए। अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है तो ग्लव्स भी लेके जा सकते हैं, कोई शॉल, कोई स्वेटर, ये सारी चीज़ें जो है आपको रखनी है। आपको मेनली अपने सर को, अपने पैरों को और अपने चेस्ट को जो है अच्छे से कवर रखना है। तो सर्दियों के टाइम में ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, आपके हॉस्पिटल बैग में ये सारी चीज़ें तो ज़रूर होनी चाहिए। नेक्स्ट देखिए, सर्दियों के टाइम में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है गर्म पानी पीने की। तो बेस्ट होगा कि आप अपने साथ जो है कोई भी एक थर्मस वगैरह लेकर जाइए जिसमें आप जो है गर्म पानी मिक्स करके रख सकें, ताकि बार बार आपको गर्म पानी पीने के लिए इधर उधर वेट नहीं करना पड़े। हॉस्पिटल में हो सकता है आपके लिए चीज़ें अवेलेबल हों, पर ये भी चांसेस हैं कि कई हॉस्पिटल ऐसे भी होते हैं जहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं, तो इसीलिए एक थर्मस आप ज़रूर लेकर रखिए जिसमें कि पानी गर्म रह सके।
नेक्स्ट देखिए, हॉस्पिटल जाते वक्त आपके बैग में जो है Matermity pads भी होने चाहिए। Matermity pad जो है नॉर्मल पैड्स नहीं होते हैं, वो थोड़े बड़े होते हैं, उनका साइज़ बड़ा होता है। और क्योंकि डिलीवरी के बाद देखिए आपको ब्लीडिंग काफ़ी ज़्यादा होती है कुछ टाइम तक और आप बार बार उठकर नहीं जा सकते हैं। अगर आप नॉर्मल पैड यूज़ करेंगे तो आपको आ, मतलब स्पॉट लग जाएंगे, कपड़े ख़राब हो जाएंगे, तो ये डर रहता है। इसलिए Matermity pads आपको यूज़ करना है। ये जो पैड्स हैं किसी भी केमिस्ट के स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाते हैं, हॉस्पिटल में भी मिल जाते हैं, पर उनके चार्जेस जो है कुछ ज़्यादा ही रहते हैं। तो अच्छा होगा कि आप पहले ही ख़रीद कर रखें और एक पूरा अच्छा एक पैकेट लेकर रख लीजिए। कौन से पैड्स खरीदनी चाहिए आपको समझ में नहीं आ रहा है अगर, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी कि मैंने अपने टाइम पर कौन से यूज़ किए थे, आप वहां जाकर उसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए आपको हॉस्पिटल में तीन से चार दिन बिताने हैं तो आपको अपने बैग में छोटी छोटी चीज़ें रख लेनी है, जैसे कि टूथब्रश हो गया, टूथपेस्ट हो गया, आपका कोम हो गया। इसके अलावा जो है आप बालों को बांधने के लिए रबर बैंड हो गया, क्लचर हो गया, लिप बाम ले सकते हैं क्योंकि सर्दियों का टाइम है, और मॉइस्चराइज़र। ये सारी चीज़ें बेसिक बेसिक जो हैं ये अपने बैग में आप ज़रूर रख लें। इसके अलावा अपने hospital bag में जो है मोबाइल का चार्जर ज़रूर रख लें, ईयरफोन्स रख लें, कुछ बुक्स रख सकते हैं पढ़ने के लिए। फ्रेंड्स देखिए, डिलीवरी के बाद कई बार ऐसा होता है कि हम Matermity pads भी यूज़ कर रहे हैं पर फिर भी जो है स्पॉटिंग के चांसेस रहते हैं, तो आप अपने लिए जो है एक्स्ट्रा पैंटीज़ और ब्रा ये भी जो है आप ज़रूर लेकर रख लें। और ब्रा भी आपको जो है मैटरनिटी ब्रा लेनी चाहिए ताकि आपको जो है उस टाइम पर प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा जो है आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन रखने के लिए जो है वाइप्स लेके जा सकते हैं, क्योंकि आपको बार बार उठना पड़ेगा तो उस टाइम पर मुश्किल हो जाता है बार बार उठना, तो वाइप्स ले जाकर रखिए। इसके अलावा फ्रेंड्स हॉस्पिटल से वापस आने के लिए एक ड्रेस आप ज़रूर रख लें। वो ड्रेस एक गाउन हो सकता है ताकि आपको जो है किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो। डिलीवरी के बाद कुछ टाइम तक पेन रहता है, तो इसलिए उस टाइम पर जितना हो सके कंफर्टेबल कपड़े पहनिए। पैरों में पहनने के लिए आप एक अच्छे स्लीपर्स लीजिए जो कि स्लिप ना हो, अच्छे उसकी ग्रिप होनी चाहिए। और आप अपना सर ढक कर ज़रूर रखें, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए डिलीवरी के बाद आपका जो बॉडी है वो काफ़ी वीक होता है और अगर आप अपनी केयर नहीं करेंगे उस टाइम पे, कुछ चीज़ों को इग्नोर कर देंगे तो इससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स ये जो सारी चीज़ें मैंने बताई हैं ये अपने hospital bag में आप ज़रूर ज़रूर रख लें। डिलीवरी के कम से कम बीस से पच्चीस दिन पहले इस बैग को आप रेडी करके रख लीजिए। एक बैग आपका है और एक बैग जो है बेबी के लिए बनता है, जो कि बेबी के ज़रूरी सामान की चीज़ें होती हैं। तो ये जो चीज़ें मैंने बताई हैं ये hospital bag for mummies हैं, यानी कि जो मम्मीज़ बनने वाले हैं जल्दी ही। तो इस बैग को आपको पैक कर लेना है। बच्चों के बैग में क्या रखना है, जो बेबी का बैग होता है, इसमें मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, I hope आपने देखी होगी। अगर वो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं दे दूँगी यहाँ पर, आप यहाँ जाकर उसको चेक कर सकते हैं। आपको हमारा वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं कि आपको हमारी videos कैसे लग रहे हैं। कोई अगर सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। Thank you for watching.